सास की जादूई शक्ती कौशल्या ने एक रात सपना दिखा कौशल्या राजपूद तुमने किये है जीवन में अच्छे-च्छे करम इसलिए अब से जब तुम चाहो गायब हो सकती हो जिसके लिए तुमको सिर्फ चिटके बजानी होगी और चिटके बजाते ही तुम गायब बस एक बात का ध्यान रखना जहां तुमने कोई गलत काम किया तुमसे ये शक्ती वापस ले ली जाएगी कौशल्या की नींद तूट जाती है ये कैसा सपना था गायब हो जाओं की मतलब कौशल्या डर के मारे कौशल्या मंदिर जाने लगती है अर बहु जल्दी चल बिखारियों को खाना भी तो खिलाना है हा माजी अभी आई आज तो खीर और पूरी बने हैं सब खुश हो जाएंगी दोनों सास बहु कार से खानी का सामान लेकर मंदिर पहुँचते हैं और भगवान की आरादना के बाद मंदिर के बाहर बैठी भिखारियों को खाना खिलाने लगते हैं दिदी आप हर अफते आते हो इतना असारा करते हो हम लोगों के लिए मैं आपके लिए रोज अलग से दुआ मांगता हूँ ये तो फर्ज है हमारा दिदी थोड़ी पैसो की मदद हो जाती तो अच्छा होता बड़े चोराए पर मेरी बीवी भीक मांगती है उसका इलाज करवाना है सो दो सो रुपय लग जाएंगे कवशलया उससी वक्त बिखारी को पाच्सो का नोट दे देती है और दोनों सास बहु वहां से लौटने लगती है तब ये कवशलया को कोई शंका होती है अब बहु रुखतो मैं अभी आई कवशलया वापस वहीं जाती है तो देखती है कि भिखारी वहाँ है ही नहीं कौशलया को रात का सपना याद आता है वो चुटकी बजा के गायब हो जाती है और सीधे भिखारी के पास पहुंचती है पर भिखारी को वो दिखाई नहीं देती कौशलिया देखती है कि बिखारी उन पैसों से शराब खरीद रहा है और कौशलिया उससे वहीं एक चाटा मारती है अरे कौन है बे? एक और चाटा पढ़ता है अरे कौन है? कौन है? हिम्मत है तो सामने आओ पिखारी को जूट बोलने पर तड़ा तड़ चाटे बढ़ते है वो वहाँ से भाग खड़ा होता है कौशलिया चुटकी बजा के वापस बहु के पास आ जाती है और मन ही मन सूचती है ऐसे तो मैं कितने गलत काम रोक सकती हूँ कितनी ताकतवर हूँ मैं किसी को पता भी नहीं चलेगा सासुमा आप क्या सोच रही हो कुछ नहीं कुछ भी तो नहीं ठीक है मुझे ना थोड़े पैसो की जरूरत थी मेरे कजिन भाई है ना उनकी तब्यत थोड़े इदर उदर हो रही है वो तो खुद से नहीं कहेंगे कि पैसे दे दो पर बेहन होने के ना थे मेरा तो फर्ज बनता है ना कि भाई की मदद करू अरे हाँ हाँ ले जाना पैसे पैसे इसलिए तो कमाते हैं कि जरूरत में काम आ सके घर पहुँचके कौशलिया अपनी बहु को दस हजार रुपे दे देती है कब जाएगी तुमा आएके कल शाम की ट्रेन है दोनों काम में लग जाती है तबी काम वाली दीदी वहां आती है आज ना मैं आप लोगों के लिए पनेर बनाऊंगी ठीक है मंगवा लेती हूँ पनेर पडोस की दुकान माला पनेर दे जाता है और काम वाली बाई पनीर से रेसिपी बनाने लगती है आज अपनी सूपर पावर काम वाली बाई पे ट्राई करती हूँ देखू तो सही किचन में करती क्या है यह सास चिटकी बजा के गायब हो जाती है और किचन में पाँचती है बाई को खबर भी नहीं है कि कौशलया भी किचन में ही है आज तो मैं भी पनेर की सबजी बनाऊंगी रात को अपने गर और थोड़ा सा घी भी रख लेती हूँ वैसे भी कौशलया बुढ़िया खाखा के मोटी हो गई है कौशलया बाई की चोरी पकड़ लेती है और गुसे में बाई की चोटी उपर उठा देती है बाई को समझ भी नहीं आता कि उसकी चोटी खड़ी कैसे होगी वो डर के मारे चीक पड़ती है बहु भागते हुए किचन में आती है हरे क्या हुआ यह तुमारी चूटी खड़ी कैसे है करंट लग गया है क्या पता नहीं शायद किचन में न भूत है बाई बहां से भाग कड़ी होती है और कौशलया चुटकी बजा के अपनी कमरे में टीवी देखने लगती है बहु वहां जाती है माजी किचन में न भूत है बाई भाग गई अरे भाग ने दे न भूत का तो पता नहीं किचन में चोड जरूर था और वो थी अपनी काम वाली अच्छा हुआ चली गई बहु को कुछ समझ नहीं आया उसने किचन में जो देखा उसकी सदमे में जो थी वो भी तक अगले दिन बहु अपने माई की के लिए निकल जाती है कहीं बिखारी और काम वाली की तरह बहु भी तो मुझे धोखा नहीं दे रही और कहीं वो पैसे ले जाके शॉपिंग तो नहीं करने वाली न अभी पता लगाती हूँ मुझसे कुछ छिपा है बला जैसे भगवान सब देख रहा है वैसे ही मैं भी सब देख रही हूँ सास को अपनी शक्ती पर घमन डा गया था वो अब अच्छे काम करने की जग़ अपनी शक्ती का इस्तिमाल खुद का शक मिटाने के लिए कर रही थी वो चुटकी बजाती ही बहु के माई के चली जाती है भाईया आपने बताया क्यों नहीं कि इतनी तब्यत खराब है अरे तेरी सास बुड़ी हो गई है इतना भला काम करती है उनकी मदद कौन करता है यहां तो और भी लोग है ना भाईया मेरे पास कुछ पैसे है आप दूसरे डॉक्टर को दिखा दीजिये ना अरे मुझे लगता है कि मेरा टाइम आ गया है मुझे जाना होगा कमरे में भाई की आत्मा को लेने यमदूत आ चुके थे कौशल्या भले ही किसी को नहीं दिख रही थी पर यमदूत ने उसे देख लिया यही आत्मा है शायद परचाई दिख रही है पहले ही तयार खड़ी है अरे आप कौन हो यमराज का नाम सुना है हैं? आप यमराज हो क्या? नहीं हम उनके यहां जॉब करते हैं आत्मा उठा के लिए जाते हैं डिलिवरी वाले चलो आप तुम्हारा टाइम पूरा हो गया आरे आप शायद ना वो बिस्तर पर पड़े आदमी की आत्मा को लेने आये हो मैं तो बस यहां देखने आई थी कि मेरी बहु कहीं मुझसे पैसे लेकर शॉपिंग करने तो नहीं चली गई ना मतलब तुम्हारे पास शक्ती है गायब होने वाली हाँ तुम ऐसे तुछे काम में उप्योग कर रही हो ऐसी दिवे शक्ती का अब तो तुमको ही लेके जाओंगा अरे नहीं नहीं कल मुझे किटी पार्टी में भी तुझाना है अब नारक में ही करना किटी पार्टी नहीं नहीं तीन बार नहीं क्यों बोल रही हो टीवी सिडल चल रहा है क्या एक तक अपुर का अरे प्लीज मुझे जाने दो आप तो उस बिमार आदमी की आत्मा को लेने आये थे ना, गलत दिलिवरी करोगे तो यह मराज डाटेगा ना बहुत तो सही कर रही हो, पर हमको उस पे दया आ गई, अभी उसकी उम्रे ही क्या है, पर कुछ तो लेके जाना पड़ेगा ना, एक काम करो, अपनी शक्ती दे दो, गायब होने वाली हैं, अरे क्यूं? तुम प्रित्वी लोग का प्रष्टाचार रोक सकती थी, चोरी रोक सकती थी, अरे कोरोना रोक सकती थी, पर तुमने अपनी बहु की जासुसी करना शुरू कर दिया अरे लेके नक, कि किन तू, परन तू यमदूत, सास की शक्ती लेके वापस चले जाते हैं, कौशलया की परचाई हवा से नीचे गिरती हैं, और जमीन पे आते आते कौशलया का शरीर सामने आ जाता है अई रे, लग गई, कितने उपर से भेका माची, आप यहाँ, उपर से कैसे गिरी? अरे, समदन जी, आप अचानक कमरे में हैं सब घबरा जाते हैं, सास बहु को सारी बात बता देती है ये लो आपकी दस जार रुपे, आपको मुझे इतना भी भरुसा नहीं है अरे, बहन, मुझे दड़ नहीं हो रहा है, अचानक से सब अच्छा होने लगा है अरे, तो फिर बिस्तर से उठ जाओ और मुझे लेट ने दो, गिरी हूँ उपर से तो पूरा बदन दुख रहा है भाई को तो यमदुद ठीक करके जाते हैं, पर कौशिलया देवी दर्द के मारे बिस्तर पर आ जाती है